हेलो एवरीवन, सभी का स्वागत है Doubtnut पे और आपकी कंप्यूटर एप्लीकेशन के क्लास में। तो बच्चों, मेरा नाम है आकर्ष गुप्ता और मैं आपका कंप्यूटर एप्लीकेशन मेंटर। तो बच्चों, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट session लेके आया हूं css कि जैसे हमने css पे थ्योरी लेक्चर देखे थे, आज मैं आपको css का Practical करके दिखाऊंगा। पूरा Practical बेस्ड लेक्चर होने वाला है। मैं हर एक प्रॉपर्टी को यूज करूंगा, आपके सामने यूज करूंगा, जिससे कि आप सीख सकते हो और आपके एग्जाम में जो भी Practical आपसे पूछे जाएंगे उसमें भी अच्छा परफॉर्मेंस कर सकते हो आप। तो बस आपको कुछ नहीं करना, आपको मेरे लेक्चर को आराम से देखना है, समझना है कि मैं कहाँ किस प्रॉपर्टी को यूज कर रहा हूं और कैसे कैसे हम css को यूज कर सकते हैं बच्चे। तो रेडी हो जाइए Practical के लिए, चलिए चलते हैं Practical पे। तो बच्चों चलिए आ गए हम Practical के लिए। तो बच्चों बस बिल्कुल रेडी हो जाओ, ध्यान से देखना है ईच एंड एवरीथिंग को, हर एक चीज को समझना है। तो मैं आपके सामने Practical करूंगा, तो आप भी जैसे मैं Practical कर रहा हूं आप भी इस तरह से Practical कर सकते हैं। आपको करना क्या होगा इस तरह का Practical करने के बच्चों, आपको अपने इंटरनेट पे जाना है, गूगल पे जाना है। गूगल पे आपको ये लाइव व्यू करके से लाइव वेव करके डॉट कॉम करके यहाँ पे क्या करना है, सर्च करना है। तो इसमें आपको क्या मिलेगा, मतलब आपको इसमें विंडो मिलेगी। विंडो में क्या होगा कि आप यहाँ पे एचटीएमएल कोड लिख सकते हैं, ठीक है, यहाँ पे आप अपना एचटीएमएल कोड लिख सकते हैं और यहाँ पे ये व्हाइट कलर की दिख रही है विंडो, इसमें आप अपनी आउटपुट देख सकते हैं। तो मैं आपको यहाँ पे एचटीएमएल कोड लिखूंगा, अपनी css की प्रॉपर्टीज को यूज करूंगा और आप क्या देख सकते हैं, यहाँ पे Practical देख सकते हैं। ठीक है बच्चे, क्लियर? चलिए, तो जैसे कि यहाँ पे ये आपको ब्लू कलर से मैंने लिखा हुआ है, जहां टेक्स्ट लिखा है ब्लू कलर से, तो यहाँ पे बच्चे हम क्या कर सकते हैं, अपने एचटीएमएल को लिख सकते हैं और यहाँ पे हम व्हाइट कलर से यहाँ पे हम क्या देख सकते हैं, आउटपुट देख सकते हैं। तो बच्चों मैं आपको ये बताऊंगा कि आज हमको कैसे प्रॉपर्टी को यूज करनी है, कौन-कौन से एलिमेंट पे किस-किस प्रॉपर्टी को हम यूज करके अपने वेब पेजेस को डिजाइन ब्यूटीफुल बना सकते हैं। और आपको ये भी एक्सप्लेन करूंगा कि इनलाइन और स्टाइल शीट, जो डिफरेंट डिफरेंट स्टाइल शीट हैं उनमें कैसे आपको यूज करना है। तो चलिए रेडी हो जाइए। तो बच्चों आपको मैं पहला Practical दिखाना चाहता हूं। पहला जो है, अगर लेट सपोज हमें क्या करना है, मेरे पास मैंने एचटीएमएल के अंदर कुछ हेडिंग ली है, मान लीजिए बॉडी के अंदर आप हेडिंग डिफाइन करेंगे, आपने बॉडी के अंदर हेडिंग डिफाइन करी, मैंने लिखा एच वन, इसके अंदर लिख दिया this is, देखिए जैसे जैसे आप आउटपुट लिख रहे हैं वैसे वैसे आ रहा है आपका, this is our CSS practical, practical class, okay. तो आपने देखिए एच वन में लिखा, एच वन में लिखा तो आपको हेडिंग मिल गई है एच वन के अंदर। तो बच्चों और क्या कर सकते हैं, इस पे अगर मुझे लगाइए, लेट सपोज हमें मुझे इसको css के थ्रू कैसी इंटरनल css के थ्रू मुझे क्या करना है, इसको कलर करना है। अगर इसके टेक्स्ट को कलर करना है या इसके बैकग्राउंड कलर को कलर करना है, तो बच्चे देखो मैं क्या करूंगा, मैंने अगर आपको बताया था क्लास के अंदर कि आपको क्या यूज करना है, स्टाइल टैग यूज करना है हेड सेक्शन के अंदर, स्टाइल टैग यूज करना है हेड सेक्शन के अंदर, और आप इसमें जो भी स्टाइल लगाना चाहते हैं, जो भी स्टाइल लगाना चाहते हैं वो यहाँ पे लिख सकते हैं। तो आपको सेलेक्टर लेना पड़ेगा, और सेलेक्टर क्या है हमारा H1, क्योंकि जिस पे स्टाइल लगानी उसको हम क्या बोलते हैं, सेलेक्टर बोलते हैं। तो देखिए बच्चों, मैं लिखूंगा H1 और करली ब्रेसेस ओपन करूंगा, और इसके अंदर जो भी स्टाइल आपको लिखनी है आप स्टाइल लिखेंगे। मैं स्टाइल लिखता हूं कलर, और कलर प्रॉपर्टी हम किस लिए यूज करते हैं बच्चे, कलर प्रॉपर्टी किस लिए यूज करते हैं, टेक्स्ट को कलर करने के लिए। कलर और कोल हाइफन हाइफन कोलन रेड। तो देखिए जैसे ही आपने कलर लिखा, जैसे ही आपने कलर लिखा तो कलर प्रॉपर्टी किस लिए होती है, टेक्स्ट को कलर करने के लिए। तो जैसे आपने प्रॉपर्टी लिखा तो आपको देखो यहां ये आउटपुट मिल रहा है, हेडिंग आपकी किस कलर की हो गई, ये हो गई रेड कलर की। तो ये इंटरनल स्टाइल शीट का एग्जाम्पल है। आपने किया क्या, सिंपल आपने बच्चे यहाँ पे स्टाइल टैग लगाया हेड सेक्शन के अंदर और उसमें अपनी स्टाइल डिफाइन कर दी, आपने वहां पे स्टाइल डिफाइन कर दी अपने, ठीक है, स्टाइल यहाँ पे डिफाइन करी है। और बच्चे आपने बॉडी के अंदर H1, तो H1 यहाँ पे जो है ये हमारा H1, ये क्या है हमारा यहाँ पे सेलेक्टर की तरह काम कर रहा है, और ये प्रॉपर्टी है और प्रॉपर्टी की वैल्यू है रेड और रेड कलर, ठीक है। चलिए हेड वन में हम एक और प्रॉपर्टी ऐड करते हैं, इसमें लिखते हैं बैकग्राउंड कलर। क्या लिखते हैं, बैकग्राउंड कलर। और बेटा जैसे जैसे आप लिखते हो तो देखो नीचे सजेशन भी आता है, नीचे सजेशन भी आता है, तो हम बैकग्राउंड कलर प्रॉपर्टी को सेलेक्ट कर सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। बैकग्राउंड कलर मैंने लिखा येलो और सेमीकोलन सेंड, तो देखिए बैकग्राउंड कलर क्या हो गया, येलो हो गया। बैकग्राउंड कलर क्या हो गया बच्चों, येलो हो गया। तो इस तरह से आप प्रॉपर्टीज को अप्लाई कर सकते हो। अगर आपको बॉर्डर लगाना है तो बॉर्डर पता है आपको, बॉर्डर स्टाइल प्रॉपर्टी होती है हमारे पास। कौन सी प्रॉपर्टी होती है, बॉर्डर स्टाइल। तो हम इस प्रॉपर्टी का यूज कर सकते हैं। तो आप बॉर्डर लगाना है, बॉर्डर स्टाइल लगाना है, और जिस तरह का भी बॉर्डर स्टाइल लगानी है आपको ये सारी वैल्यूज दी गई है यहाँ पे। जिस तरह का भी बॉर्डर आपको लगाना है यहाँ पे वो सारी वैल्यूज दी जा रही हैं। जैसे ही आप टाइप करोगे तो सारी वैल्यूज आपके सामने आ जाएंगी, डैश, डॉटेड, डबल। तो मैं ले लेता हूं डबल, मैं डबल ले लेता हूं और प्रॉपर्टी को सेमीकोलन से एंड कर देता हूं। तो देखिए आपके सामने आप बॉर्डर लग के आ गया है, यहां पे बॉर्डर लग गया है, ठीक है। तो बेटा आप इस तरह से css properties का यूज कर सकते हो। तो कलर प्रॉपर्टी किस लिए काम आएगी, कलर प्रॉपर्टी बच्चे कलर करने के लिए, टेक्स्ट को कलर करने के लिए काम आएगी। और बैकग्राउंड प्रॉपर्टी अगर आपको बैकग्राउंड कलर करना है। चलिए मैं और भी सिलेक्टर लेता हूं, मैं और सिलेक्टर लेता हूं, मैं यहां पे लिख लेता हूं पी, पी, और यहां पे भी सेम प्रॉपर्टी अप्लाई करता हूं, बैकग्राउंड, बैकग्राउंड कलर।
रेड, ठीक है, मैंने लिख दिया, ये प्रॉपर्टी डिफाइन कर दी। अब मुझे पी, लेट सपोज मैंने लिख दिया यहाँ पे पी टैग, कितने पी टैग लिख दिए, वन, एक पी टैग ये यूज किया मैंने यहाँ पे, ठीक है, नीचे तो मैं यहाँ पे पी टैग लिख रहा हूँ और पी के अंदर लिख रहा हूँ मैं, <clears throat> पी के अंदर लिख रहा हूँ दिस इज, देखिए पहले से बैकग्राउंड कलर, जैसे ही आपने लिखा, जैसे ही आपने लिखा, मैंने लिखा this is our CSS class for class 10, CSS class for 10 मैंने लिखा, तो देखिए उसके पीछे पहले से बैकग्राउंड कलर सेट हो रहा है। और आप इसके अंदर जो प्रॉपर्टी चाहे, मैं लिख देता हूं कि कलर येलो, कलर येलो, ठीक है, कलर क्या लिख देता हूं, येलो लिख देता हूं, तो मतलब टेक्स्ट कलर क्या हो जाएगा, येलो हो जाएगा। टेक्स्ट कलर क्या हो जाएगा यहाँ पे, येलो हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए हो गया येलो। और आपको अगर टेक्स्ट का साइज भी इंक्रीज करना है, आप टेक्स्ट फॉन्ट साइज लिख सकते हैं, आप क्या लिख सकते हैं, फॉन्ट साइज। देखिए फॉन्ट साइज प्रॉपर्टी, जिससे क्या होगा कि हमारे फॉन्ट का साइज इंक्रीज हो जाएगा। मैंने लिख दिया 20 पिक्सल, तो देखिए फॉन्ट का साइज इंक्रीज हो गया है। तो अब ये प्रॉपर्टी है, ये सारी स्टाइल्स आपने डिफाइन कर दी है यहाँ पे, ये सारी स्टाइल्स आपने क्या करी हैं, यहाँ पे डिफाइन की है। तो अब ये एग्जाम्पल किसका है, इन इंटरनल स्टाइल शीट का है, क्योंकि भाई हमने क्या है कि एच वन सेलेक्टर लिया है और इंटरनल स्टाइल शीट को यूज किया है। इंटरनल स्टाइल शीट में क्या करते हैं कि स्टाइल के अंदर हम क्या करते हैं, स्टाइल्स को डिफाइंड करते हैं बच्चे, और ये पी में भी ऐसे ही, तो ये सारी प्रॉपर्टीज हैं, ठीक है। बट अब एक बात याद रखनी है कि जहां जहां हमारा पी होगा, अगर लेट सपोज मैंने एक और पी टैग लगा लिया, तो ये सारी स्टाइल्स, सेलेक्टर हमारा क्या है यहाँ पे, सेलेक्टर हमारा पी है, तो ये सारी स्टाइल्स बच्चे काम करेंगी हर एक पी टैग पे जो कि उस वेब पेज के अंदर होगा। तो यहाँ पे आप प्रैक्टिकली इंप्लीमेंटेशन देख रहे हो css properties का, ठीक है, क्लियर। तो आप ऐसे और भी कर सकते हो। लेट सपोज मैं टेबल बना लेता हूँ, एक छोटी सी टेबल बना लेता हूँ, और यहाँ पे मैं टेबल डिफाइन करता हूँ, टेबल, टेबल, मैं यहाँ टेबल बनाना चाहता हूँ, बहुत ही छोटी सी टेबल बनाऊंगा जिसमें मैं लिखूंगा टी आर टी डी, ठीक है, और टी डी क्लोज। चलिए ऐसे ही मैंने एक टेबल बना ली, ये बना ली, ठीक है, इसके अंदर लिख दिया वन, और एक और कॉलम बन, एक ऐसे ही बना लिया टी डी। मैं टेबल बना रहा हूँ छोटी सी एक, उसमें भी दिखा सकता हूँ कि कैसे प्रॉपर्टीज अप्लाई कर सकते हैं हर एक एलिमेंट पे। टू, इसको मैंने कॉपी कर लिया, सेम सेम एक बार और एक रो और क्लियर क्रिएट कर लेंगे, एक रो और क्रिएट कर लेंगे। मैंने यहाँ पे इसको कॉपी कर दिया, ठीक है। तो हमारी देखिए टेबल बन रही है, और टेबल के अंदर मैं बॉर्डर सेट करूंगा। बिना बॉर्डर के आप अगर बॉर्डर नहीं लगाएंगे तो आपको टेबल के अराउंड बॉर्डर नहीं दिखेगा, टेबल के अराउंड क्या नहीं दिखेगा, बॉर्डर नहीं दिखेगा, ठीक है। तो आपको बॉर्डर लगाना पड़ेगा। देखिए अब मेरी टेबल के अराउंड बॉर्डर दिख रहा है, अब मेरी टेबल के अराउंड बॉर्डर दिख रहा है। मैं इसका थोड़ा बड़ा कर देता हूँ टेबल को, ठीक है।
अब आप हर किसी एक एलिमेंट पे, आप टीडी टैग पे कोई प्रॉपर्टी लगाना चाहते हैं, आप टीडी टैग पे भी कोई प्रॉपर्टी लगा सकते हैं। आपको टीआर टैग पे प्रॉपर्टी लगानी है, टेबल टैग पे लगानी है, तो आप प्रॉपर्टीज को डिफाइन कर सकते हैं कहां पे, हेड सेक्शन के स्टाइल टैग के अंदर। ठीक है बच्चे, तो आप सिर्फ क्या करो कि यहां पे जाओ, यहां पे जाओ और यहां पे लिखो, मैं लिखता हूं टीडी, सिर्फ आपको इतना लिखना टीडी, और लिख दो background colour, background colour, background colour blue. तो देखो आपके टीडी टैग के पीछे जो भी टीडी टैग का मतलब क्या होता है, शेल होती है। टीडी क्या होती है, शेल होती है। तो आपने इसके अंदर प्रॉपर्टी डिफाइन कर रखी है, आपने इसके अंदर प्रॉपर्टी डिफाइन कर रखी है। आप यहां पे ग्रीन लिख दो, ग्रीन हो गया। तो जो भी कलर चेंज कर रहे हो आप देखो तुरंत कलर चेंज हो रहा है यहाँ पे। तो आप किसी भी एलिमेंट पे प्रॉपर्टीज बच्चों अप्लाई कर सकते हो, किसी भी एलिमेंट पे। ठीक है, मैंने आपको यहाँ पे टीडी टैग पे दिखाया आपको। ठीक है, टेबल पे करना चाहते हो, टेबल का बैकग्राउंड कलर <coughs> सेट करना चाहते हो तो आप सेट कर सकते हो। आप क्या कर सकते हो, सेट कर सकते हो। तो ये इंटरनल स्टाइल शीट का एग्जांपल है, ये इंटरनल स्टाइल शीट का एग्जांपल है। ठीक है, क्लियर। बहुत ही सिंपल है, बहुत ही आराम से आप यहाँ पे प्रैक्टिस कर सकते हो, जैसे कि मैं कर रहा हूं आपके सामने, तो आप भी कर सकते हो। चलो मैं आपको एक इनलाइन स्टाइल शीट का एग्जांपल देता हूं। इनलाइन स्टाइल शीट क्या होती है? इनलाइन स्टाइल शीट वो होती है जब हम किसी पर्टिकुलर एलिमेंट पे स्टाइल लगाते हैं, वो with the help of style attribute, with the help of style attribute, okay, with the help of style attribute. तो मैं क्या करूंगा, देखिए यहां पे मैं लिखता हूं, मैं यहां पे क्या लिखूंगा, एंटर करके मैं लिखता हूं H two, H two style. इसके अंदर हमें डिफाइन करनी है जो भी प्रॉपर्टीज आपको डिफाइन करनी है, स्टाइल, स्टाइल एट्रीब्यूट है हमारा, इसके अंदर हम कुछ भी प्रॉपर्टीज क्या कर सकते हैं, डिफाइन कर सकते हैं। तो मैं लिखता हूं colour, colour colon red comma font size 50 pixel, और हर एक प्रॉपर्टी को आप सेमीकोलन से सेपरेट करना है। ठीक है, और यहां लिख देता हूं CSS for web designing, CSS for web designing. ठीक है, तो देखिए क्या हो रहा है आपके सामने। देखिए मैंने पिक्स, मैंने साइज बहुत बड़ा कर रखा है, फॉन्ट साइज मैं इसको कम कर देता हूं, 20 कर देता हूं। तो देखिए आपके सामने क्या है, ये इनलाइन स्टाइल शीट। अब इनलाइन स्टाइल शीट का एग्जांपल है ये कि it means कि ये कि क्या होगा, ये प्रॉपर्टीज सिर्फ इसी पे काम करेंगी, एच टू पे ही काम करेंगी, इस पर्टिकुलर एलिमेंट पे काम करेंगी। और इनलाइन का मतलब क्या है कि ये सिर्फ उस पर्टिकुलर प्रॉपर्टी पे, पर्टिकुलर एलिमेंट पे ही वर्क करेगी ये स्टाइल शीट। ओके, तो ये डिफरेंस है इनलाइन में और इंटरनल में। इंटरनल आपको क्या करना पड़ता है, आपको स्टाइल हेड सेक्शन के अंदर डिफाइन करना पड़ता है, उसके अंदर आप प्रॉपर्टीज लिखते हो with selector, with selector. But inline में क्या है कि आप किसी भी एलिमेंट के अंदर, मतलब किसी भी एचटीएमएल टैग के अंदर स्टाइल एट्रीब्यूट यूज करके उसके अंदर प्रॉपर्टीज लिख सकते हो। On each and every property जो भी लिखोगे वो सेपरेट करोगे आप सेमीकोलन के थ्रू, जैसे कि यहाँ पे मैंने सेमीकोलन के थ्रू की हुई है कल, कि कलर रेड, उसके बाद सेमीकोलन, फॉन्ट साइज और सेमीकोलन। तो ये याद रखना है। तो आप यहाँ पे किसी भी तरह की स्टाइल शीट लगा सकते हैं, ठीक है। तो आप कुछ भी बना सकते हैं, आप कुछ भी बना सकते हैं, बहुत ही अच्छी अच्छी चीजें बना सकते हैं, डिजाइन कर सकते हैं, ठीक है। तो ये कुछ प्रॉपर्टीज हो गई। अब मैं आपको कुछ प्रॉपर्टीज और बताता हूं। मैं यहाँ पे बॉर्डर लगाना चाहूंगा, ठीक है। मैं एच टू में के अंदर, एच टू के अंदर मैं थोड़ा इसको ऐसे कर देता हूँ, ठीक है। अब मैं एच टू के अंदर आपको प्रॉपर्टी लिख के बताता हूँ, फॉन्ट मैं लिख के बताता हूँ फ्लोट, फ्लोट, फ्लोट लेफ्ट, ठीक है, और कोलन से एंड करता हूँ, ठीक है। या मैं लिखता हूँ राइट, राइट लिखूंगा तब वर्क करेगा तुम्हारे लिए। देखिए तो फ्लोट राइट करने से क्या हुआ, जो मेरे पीछे टेक्स्ट है, ये मेरे पीछे जो टेक्स्ट है वो क्या हो गया, फ्लोट राइट हो गया। तो अगर आपको अपने वेब पेज के अंदर, अपने वेब पेज के अंदर फ्लोट प्रॉपर्टी यूज करनी है तो उसमें लेफ्ट राइट लिख सकते हो आप। तो it means आपको वेब पेज के किस पोजीशन पे, किस पोजीशन पे आपको अपना टेक्स्ट या इमेज, आप ये प्रॉपर्टी इमेज पे भी अप्लाई कर सकते हो, फ्लोट राइट प्रॉपर्टी आप इमेज पे भी अप्लाई कर सकते हो। तो ये फ्लोटिंग का मतलब क्या है कि भाई left to right, right to left, ये काम कर सकते हो आप अपनी इमेज को सेट करने के लिए। तो ये प्रॉपर्टी जो फ्लोट होती है ज्यादातर मोस्ट ऑफ द टाइम आप इमेज टैग के साथ क्या करते हो, यूज करते हो। तो इस तरह से आप डिफाइन कर सकते हो फ्लोट। तो ये हमें फ्लोट भी पढ़नी है, आपने कलर पढ़ ली, फॉन्ट साइज पढ़ ली, फ्लोट पढ़ लिया, ठीक है। तो आपको मैं यहाँ पे एक फॉन्ट फैमिली प्रॉपर्टी भी डिफाइन करता हूँ, पी टैग के अंदर फॉन्ट फैमिली, फॉन्ट फैमिली, ठीक है। ये सारी जितने ऑप्शंस आपके सामने आ रहे हैं ना, ये जितने भी ऑप्शंस आ रहे हैं ये सब फॉन्ट फैमिली, मतलब फॉन्ट का स्टाइल क्या रहने वाला है, फॉन्ट का स्टाइल क्या रहने वाला है। अगर मैं फॉन्ट का स्टाइल करता हूं, देखो कुछ भी करता हूं, यहाँ पे मैं ले लेता हूं दूसरा कुछ, कोरियर न्यू, तो देखिए आपका जो पी टैग के अंदर है फॉन्ट का स्टाइल क्या हो गया, चेंज हो गया है। क्या हो गया, चेंज हो गया, ठीक है। फॉन्ट का स्टाइल क्या हो गया बच्चे, चेंज हो गया। देखो तो मैंने, आप बहुत सारे फॉन्ट स्टाइल लगा सकते हो। तो फॉन्ट फैमिली में हम क्या मतलब होता है कि आपको अपने फॉन्ट का किस तरह का डिजाइन चाहिए, किस तरह का लुक एंड फील होगा आपके फॉन्ट का या टेक्स्ट का। ओके स्टूडेंट्स, तो ये फॉन्ट फैमिली प्रॉपर्टी है, आप इसको यूज कर सकते हैं। तो बॉर्डर स्टाइल देख ली, तो सारी प्रॉपर्टीज आई थिंक आपको क्लियर होगी। एक आउटलाइन प्रॉपर्टी और देख लेते हैं हम, पी टैग के अंदर आउटलाइन प्रॉपर्टी क्या कर लेते हैं, यूज कर लेते हैं। क्या करते हैं, आउट लाइन प्रॉपर्टी। तो आउटलाइन स्टाइल कि किस तरह का आपको बॉर्डर अपना आउटलाइन चाहिए, मतलब बॉर्डर के बाहर जो होता है उसको हम क्या बोलते हैं, आउटलाइन स्टाइल। तो आउटलाइन स्टाइल के अंदर देखिए ये सारे स्टाइल्स आपके सामने आ गए हैं, ये सारे स्टाइल्स आपके सामने बच्चे आ गए हैं, ठीक है। तो आप कोई भी ले लीजिए, आपके सिलेबस के अंदर ये सारे स्टाइल्स हैं, ग्रूव है, डबल है, डॉटेड है, हिडन है, नन है, ठीक है। मैं ग्रूव ले लेता हूँ, ग्रूव ले लेता हूँ। तो ग्रूव देखिए आप लग गया है, ठीक है, आपके साइड में ग्रूव। तो ये आपको दिख रहा होगा आपके पैराग्राफ टैग के अराउंड ग्रूव आउटलाइन आएगा, ये ग्रूव आउटलाइन आ गई है, ठीक है। तो आप ऐसे यूज कर सकते हैं, आउटलाइन स्टाइल यूज कर सकते हैं। चलिए, तो I think यहां तक क्लियर होगा सबको, यहां तक क्लियर होगा कि कैसे प्रॉपर्टीज लिखनी है। तो अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से जो वेब डिजाइनर्स होते हैं वो अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से प्रॉपर्टीज को यूज करते हैं। बट css का फायदा क्या है कि css का यही फायदा है कि css की जो स्टाइल्स हैं वो आप बहुत सारे एलिमेंट्स पे लगा सकते हो, तो टाइम सेविंग है। css क्या है, टाइम सेविंग। और css के थ्रू बहुत सारी ब्यूटीफुल वेबसाइट्स आप क्या कर सकते हो, डिजाइन कर सकते हो। तो आपको ईच एंड प्रॉपर्टी याद रखनी है। तो कलर प्रॉपर्टी जो होती है वो टेक्स्ट कलर करने के लिए होती है, बैकग्राउंड कलर प्रॉपर्टी किसी का बैकग्राउंड कलर करने के लिए, बॉर्डर स्टाइल आपको बॉर्डर का क्या स्टाइल देना है, ठीक है, बॉर्डर का क्या स्टाइल देना है ये कर सकते हो। फॉन्ट साइज आपके फॉन्ट का साइज कितना रखना है, आउटलाइन मतलब बॉर्डर के बाहर की जो आउटलाइन है उसको किस डिजाइन में रखना है, तो आउटलाइन स्टाइल हो गया, आउटलाइन साइज भी होता है, तो ये हो गया। तो हेड सेक्शन के अंदर जो स्टाइल के अंदर प्रॉपर्टी डिफाइन करते हो वो क्या होता है हमारा बच्चे, वो होता है इंटरनल स्टाइल शीट। और यहाँ पे ये सिंगल एलिमेंट पे अगर आप कोई स्टाइल शीट लगा रहे हो तो वो क्या होगा बच्चे, वो होगा इनलाइन स्टाइल शीट। तो ये Practical है। तो चलिए मैं आपको एक छोटा सा छोटा सा Practical करके दिखाता हूँ, टेबल टैग पे, टेबल टैग पे करके दिखाता हूँ, ठीक है, ठीक। तो यहां तक आपको क्लियर होगा। तो मैं एक छोटा सा प्रोजेक्ट बनाता हूं कि मैं टेबल के अंदर कुछ प्रॉपर्टीज यूज करने वाला हूं, ठीक है, टेबल के अंदर कुछ प्रॉपर्टीज यूज करने वाला हूं। तो ये सारी प्रॉपर्टी मैं क्या कर रहा हूं, रिमूव कर रहा हूं। अभी मैं आपको एक टेबल बना के दिखाता हूं, बहुत ही अच्छी सी css के थ्रू, अच्छी सी टेबल बना के दिखाता हूं मैं आपको css के थ्रू। ओके, लेट्स पहले क्या कर लेंगे, पहले हम इस तरह के करने के लिए सबसे पहले हम क्या कर लेंगे, टेबल का डिजाइन कर लेंगे। टेबल को क्या कर लेंगे बच्चे, डिजाइन कर लेंगे टेबल का स्ट्रक्चर, फिर उस पर हम css अप्लाई करेंगे, ठीक है। तो टेबल बनाई मैंने, टेबल के अंदर सबसे पहले टीआर लिखा, टीएच लिखता हूं, टीएच लेता हूं टेबल की हेडिंग, टेबल की हेडिंग लेता हूं टीएच, जिसमें मुझे अपने हेडिंग डिफाइन करनी है। लेट सपोज मैंने लिखा क्लास, ठीक है, देखिए टेबल डिफाइन होती जा रही है टीएच, इसके अंदर लिखूंगा रोल नंबर, और मैं एक और टीएच लूंगा जिसमें लिखूंगा मैं नेम, ठीक है। तो ये टीएच की होता है हमारा हेडिंग डिफाइन करती है, और टेबल के अंदर मैं अप्लाई कर दूंगा border, border equal to one, border equal to one, okay clear. तो प्रॉपर्टीज की स्पेलिंग भी गलत नहीं होनी चाहिए, आपकी स्पेलिंग सही होनी चाहिए, तभी वो प्रॉपर्टीज इफेक्ट दिखाएंगी अपनी। अब मैं यहां पे लिखता हूं, ठीक है, टी आर रो, टी आर एक रो बनाता हूं जिसके अंदर मैं टीडी टैग डिफाइन कर रहा हूं। मैं सारे टीडी टैग डिफाइन कर रहा हूं यहाँ पे। टीडी नेम मान लीजिए प्रिया, ठीक है, रो क्लास मान लीजिए टेंथ, रोल नंबर क्या हो जाए, रोल नंबर मान लीजिए ट्वेल्व, ठीक है। ऐसे ही सेम आप इसको कॉपी कर लो, इस कोड को कॉपी कर लो, एक और रो क्रिएट कर लो। कॉपी कर लिया मैंने, सिर्फ डेटा चेंज कर देना। आप क्या करना, सिर्फ और सिर्फ क्या करना बच्चे, डेटा चेंज कर देना, ठीक है। सिर्फ और सिर्फ क्या करना, डेटा चेंज कर देना। मैं यहां लिख देता हूं Deepika, Deepika class tenth roll number, class tenth roll number sixteen. एक और रो बना लेता हूं, ऐसे ही कॉपी करके इसको सेम कॉपी कर लेते हैं और एक और रो क्रिएट कर लेता हूं। सिर्फ डेटा को चेंज करिए आप। यहां लिख दिया अविनाश, अविनाश, ठीक है, और मैं लिखता हूं क्लास टेंथ रोल नंबर ट्वेंटी। तो ये हमारे टेबल के अंदर डेटा है। अब हमारे अंदर टेबल के अंदर डेटा है, तो अब हम, अब देखिए मैं क्या करने वाला हूं, मैं css अप्लाई करके अपने टेबल का बैकग्राउंड कलर, ठीक है, हर एक टैग का अलग-अलग कलर सेट करना चाहता हूं। अब देखिए मेरा रिक्वायरमेंट क्या है कि मैं चाहता हूं बच्चे कि मैं अपने टेबल की जो हेडिंग है, जो हेडिंग है मतलब कॉलम्स नेम रोल नंबर जो हेडिंग है, उनको बैकग्राउंड कलर दूं। उनको बैकग्राउंड कलर कैसा दूं, उनको बैकग्राउंड कलर दूं मैं येलो। उसको बैकग्राउंड कलर क्या दूं, तो येलो। मैं, मुझे कुछ नहीं करना है, मैं स्टाइल्स के अंदर जाऊंगा, स्टाइल मैंने डिफाइन कर रखी, मैं लिखूंगा टीएच, क्योंकि टीएच के अंदर हेडिंग है, ये हमारा एलिमेंट है, और इसके अंदर लिखूंगा बैकग्राउंड कलर, सिर्फ कलर का नाम दूंगा येलो, और आपका देखिए कलर डिस्प्ले होना। और मैं जो फॉन्ट साइज भी इंक्रीज करना है तो मैं लिखूंगा फॉन्ट साइज जितना भी देना है आपको, मैंने लिख दिया ट्वेंटी पिक्सल। तो देखिए फॉन्ट भी इंक्रीज हो गया, फॉन्ट भी इंक्रीज हो गया, थर्टी पिक्सल कर लेते हैं, थोड़ा और सा बड़ा दिखेगा आपको। तो ये हो गया थर्टी पिक्सल, ठीक है। फॉन्ट फैमिली यूज कर लो, अगर फॉन्ट का स्टाइल भी चाहिए, फॉन्ट फैमिली, अगर आप चाहते हो कि फॉन्ट फैमिली में आप एरियल ब्लैक चाहते हो तो एरियल ब्लैक कर लो, तो देखो एरियल ब्लैक हो गया। तो ये प्रॉपर्टीज हमने अप्लाई कर ली।
ठीक है बच्चे, ये प्रॉपर्टीज अप्लाई करी, ये टीएच टैग पे अप्लाई करी, तो ये सारी प्रॉपर्टीज सिर्फ किस पे डिस्प्ले हो रही है, सारे टीएच टैग पे, जो कि मैंने यहाँ डिफाइन कर रखे हैं, जो कि मैंने यहाँ सारे टीएच टैग डिफाइन कर रखे हैं, इस पे डिस्प्ले हो रही है। ये, ये टीएच टैग है ना हमारे, तो इस पे सारी ये प्रॉपर्टी पूरी वर्क कर रही है, हर एक टीएच टैग पे ये प्रॉपर्टी क्या कर रही है, वर्क कर रही है। नाउ अब मैं क्या चाहता हूं, अब मैं चाहता हूं कि मेरे जो कॉलम है, जो मेरा कॉलम है या मेरे टेबल का टीडी टैग है, जितने भी टीडी टैग है उनका कलर हो जाए ग्रीन, उनका कलर ग्रीन हो जाए और उसका टेक्स्ट कलर क्या हो जाए, ब्लू हो जाए। तो मैं लिखूंगा टीडी, टीडी टैग के अंदर जो डेटा है हमारा, जो टीडी टैग के अंदर डेटा है उसका कलर क्या हो जाए, रेड, कलर क्या हो जाए, ब्लू लिख देता हूं, ब्लू। तो देखिए टीडी टैग के अंदर जो डेटा है वो क्या हो गया, ब्लू हो गया है। और अलाइनमेंट क्या कर देता हूं, सेंटर कर देता हूं। अलाइनमेंट क्या, अलाइनमेंट क्या कर देता हूं, अलाइन टेक्स्ट, टेक्स्ट को कितना अलाइन कर देता हूं मैं, टेक्स्ट को अलाइन कर देता हूं सेंटर। और देखिए ठीक है, ठीक है, तो आप प्रॉपर्टी क्या लिखेंगे, text align, text align property लिखेंगे, सेंटर कर देंगे। जैसे ही सेंटर करेंगे आप तो देखिए सारा टेक्स्ट क्या हो गया, सेंटर हो गया। टीडी टैग पे अप्लाई करना है तो सारा टेक्स्ट जितना है देखिए सेंटर हो गया टेबल के अंदर, आपको दिख रहा होगा टेबल के अंदर क्या हो गया बच्चे, सेंटर हो गया है। ओके क्लियर बच्चे। नाउ अब मैं क्या चाहता हूं कि मेरे टीडी टैग का, मेरे टीडी टैग का जितना भी, जितना भी बैकग्राउंड कलर है, बैकग्राउंड कलर क्या हो जाए, ग्रीन हो जाए। क्या हो जाए, बैकग्राउंड कलर क्या हो जाए, ग्रीन हो जाए। तो प्रॉपर्टी के नाम बड़े ध्यान से लिखने हैं, वैसे तो यहाँ पे सजेशन मिल जाएगा आपको, ठीक है, सजेशन मिल जाएगा। तो आप क्या कर लो, ग्रीन कर लो। तो जैसे ही आप ग्रीन लिखोगे और तो देखिए आपके टीडी टैग का जितना भी है वो कलर क्या हो गया है, ग्रीन हो गया है। क्या हो गया है, ग्रीन हो गया है। तो हमने इस प्रोजेक्ट के अंदर एक छोटा सा प्रोजेक्ट बनाया। इसी तरह से आपसे एक Practical पूछे जाएंगे कि भाई css के थ्रू आपको डिजाइनिंग करनी है टेबल टैग में या किसी भी, तो आप किसी भी टैग पे css के थ्रू अपनी प्रॉपर्टीज अप्लाई कर सकते हैं। तो ये सारी प्रॉपर्टीज में हर एक टीडी टैग पे डिस्प्ले होंगी, हर एक टीडी टैग पे डिस्प्ले होंगी कि मैंने कलर ब्लू किया तो हर एक टीडी टैग का जो डेटा है वो कलर ब्लू हो गया है। अलाइन क्या, टेक्स्ट अलाइन क्या किया, सेंटर किया तो सेंटर हो गया है। बैकग्राउंड कलर ग्रीन किया तो ग्रीन हो गया है। और टीएच का मैंने जो भी ये प्रॉपर्टीज अप्लाई करी है, बैकग्राउंड कलर येलो और ब्लैक। तो बच्चे इस तरह से आप कर सकते हैं। आप किसी पर्टिकुलर एलिमेंट को भी चाहते हैं, आप किसी पर्टिकुलर एलिमेंट को भी चाहते हैं कलर करना तो आप उसको भी कर सकते हैं। किसी एक डेटा को भी कलर करना चाहते हो तो आपको वहां पे इनलाइन शीट का यूज करना पड़ेगा। वहां पे किसका यूज करना पड़ेगा बच्चे, इनलाइन शीट का यूज करना पड़ेगा। सिर्फ आपको इस टैग के अंदर डिफाइन कर देना, जिस टैग के अंदर आप पर्टिकुलर स्टाइल्स भी अप्लाई करना चाहते हो, एट्रीब्यूट यूज कर सकते हो, ठीक है। तो इस पे जिस पे मैं प्रोजेक्ट आपको अभी बता रहा हूँ, छोटे-छोटे प्रोजेक्ट ऐसे ही और भी आगे Practical आएंगे, तो इस पे आप कर सकते हो लाइव वेव डॉट कॉम पे। यहाँ पे जाके आप कोड लिखोगे, आप यहाँ पे जाके जो भी कोड लिखोगे आपका कोड का आउटपुट देखिए, जैसे कि यहाँ दिख रहा है, तो आप अपने कोड का आउटपुट देख सकते हो। तो यहाँ प्रैक्टिस करना बहुत अच्छा है, बहुत ही आसान है, ठीक है। जिसके पास आप मोबाइल में भी प्रैक्टिस कर सकते हो, आप मोबाइल्स के अंदर भी प्रैक्टिस कर सकते हो। ये वेबसाइट खोल लो, वहां पे कोड टाइप करोगे, आपको आउटपुट दिख जाएगा बच्चे। क्लियर? तो ये था हमारी क्लास का भाई Practical आज। तो मैंने आपको Practical समझा दिया कि कैसे प्रॉपर्टीज अप्लाई करनी है, किस तरह से। तो छोटे-छोटे प्रोजेक्ट बना सकते हो आप, ऐसे प्रॉपर्टीज इमेज टैग पे लगा सकते हो, आप हेडिंग्स पे लगा सकते हो, आप पैराग्राफ पे लगा सकते हो। मैंने यहाँ पे एक छोटा प्रोजेक्ट बनाया, टेबल बनाई, और टेबल को यूज, टेबल में क्या यूज किया, css का यूज किया, जिसे हम बोल रहे हैं इंटरनल स्टाइल शीट, ठीक है, और कुछ प्रॉपर्टीज का यूज किया। तो आपको रिमेंबर रखना है कि का-, सारी प्रॉपर्टीज आपको क्या होनी चाहिए बच्चे, याद होनी चाहिए, तभी आप करोगे। वैसे यहाँ तो सजेशन मिल जा रहा है, बट जहाँ सजेशन किसी सॉफ्टवेयर में यूज़ कर रहे हो वहाँ सजेशंस नहीं आ रहे, तो आपको प्रॉपर्टीज़ का याद होना चाहिए कि बैकग्राउंड कलर कैसे करते हैं, ठीक है, और आप कैसे, अ, कलर सेट करोगे, टेक्स्ट कैसे सेट करोगे, ये सारी चीज़ें आपको याद होनी चाहिए। तो मैं आपको एक और चीज़ दिखाता हूँ कि मैं यहाँ पे अगर ये लिखूँ कि बॉडी, बॉडी टैग पे मैं लिखता हूँ background colour, background, background colour, background colour लिखता हूं मैं, कुछ लिख देता हूं लाइट, मैं लिखता हूं शैन। तो देखिए, तो अगर मैंने बैकग्राउंड प्रॉपर्टी यूज करी बैकग्राउंड कलर बॉडी टैग पे, तो बॉडी टैग पे बॉडी क्या मतलब क्या होता है, पूरे एचटीएमएल का वेब पेज की बॉडी, तो उस पूरे एचटीएमएल वेब पेज के बॉडी पे कलर सेट हो गया बैकग्राउंड कलर शैन। तो आप कलर चेंज भी कर सकते हो, मैं यहाँ रेड कर देता हूँ तो आप रेड देखना, रेड हो जाएगा। आप ब्लू कर दीजिए, ब्लू हो जाएगा। आप जो भी कलर सेट करना चाहते हैं इस तरह से कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ऐसे कर सकते हैं आप। तो ये बॉडी टैग, ये क्या हमारे सेलेक्टर हैं, बॉडी, टी एच, ये सब बेटा हमारे क्या है, सेलेक्टर हैं, तो आप ऐसे कर सकते हैं, ठीक है बच्चे। तो ये था आज का Practical session, जिसमें I hope बहुत हेल्पफुल रहेगा आपके। आप मेरे इस कोड को प्रैक्टिस कर सकते हो और अपने अकॉर्डिंग भी आप डिजाइन कर सकते हो वेब पेजेस को इन छोटी-छोटी प्रॉपर्टीज को यूज करके। अगर आप ये चीजें यहाँ पे सीख लेते हो तो बहुत ही अच्छी है, आगे चल के बहुत हेल्पफुल करेंगे आपको जब आप वेब डिजाइनिंग या वेब डेवलपमेंट जैसे कोर्स करोगे आगे चल के, या आप वेब डिजाइनर बनोगे, तो वहां पे ये सारी प्रॉपर्टीज का यूज आप कर सकते हैं, ठीक है बच्चे। तो चलिए आ जाते हैं अपनी पीपीटी पे वापस आ जाते हैं हम।
ठीक है, तो बच्चे पीपीटी पे हम वापस आ गए हैं। तो बच्चे ये हो गया Practical. तो आपको कुछ और बताना चाहूँगा, आपको इन्फॉर्मेशन ये है कि भाई ये मेरा टाइम टेबल है। मैं यहाँ पे टाइम टेबल क्या कंप्यूटर एप्लीकेशन का मैं बता देता हूँ आपको। ठीक है, तो देखिए मंडे को 1 पीएम पे क्लास होती है, ठीक है, वेडनेसडे को 10 पीएम 1 पीएम पे होती है और फ्राइडे को मैं लाइव आता हूँ आपके सामने। तो आप ये टाइम टेबल फॉलो करके मेरी क्लास अटेंड कर सकते हो और मैं Practical बेस्ड क्लास भी डिलीवर कर रहा हूँ कि जिससे कि आपके प्रैक्टिकल्स की भी प्रिपरेशन हो जाए, जो प्रैक्टिकल्स आपसे पूछे जाएंगे एग्जाम के टाइम पे। ओके स्टूडेंट्स, चलिए तो बहुत ही अच्छे, I hope ये session आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल रहा होगा, बहुत ही अच्छा लगा होगा, प्रैक्टिकली चीज़ें आपको समझ में आई होंगी। तो भाई अगर समझ में आई है तो लाइक करिए चैनल को, सब्सक्राइब करिए चैनल को, लाइक करिए वीडियो को और शेयर करिए अपने फ्रेंड सर्कल में कि सबको ये नॉलेज हो जाए कंप्यूटर एप्लीकेशंस का, जो भी Practical लेक्चर मैंने डिलीवर किया है स्टूडेंट्स। ओके स्टूडेंट्स, तो चलिए till then bye bye, take care, अपना ध्यान रखिए और प्रैक्टिस जरूर करिएगा इस session को आप अपने अकॉर्डिंग भी और अपने अकॉर्डिंग css properties का यूज करिएगा। Bye bye, take care.